Hello students, welcome to your channel. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे financial derivatives की मीनिंग, Definition और Example को। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं फाइनेंशियल डेरिवेटिव क्या होता है। देखिए, फाइनेंशियल टर्म्स तो आप समझते हैं और कई बार सुना हुआ है, लेकिन बात करते हैं derivatives की, तो derivatives का मतलब क्या होता है। तो सबसे पहले हम इसकी लिटरल मीनिंग समझते हैं। तो अगर हम इसकी लिटरल मीनिंग देखना चाहते हैं तो डिक्शनरी में क्या कहा जाता है कि डेरिवेटिव मतलब क्या हो गया। डेरिवेटिव मतलब समथिंग ड्राइव्ड, कोई भी चीज़ जो ड्राइव की गई है वो डेरिवेटिव है। जैसे आपने देखा होगा कि जब भी हम स्टडीज़ करते हैं, लाइक ऑडिटिंग पढ़ रहे हैं, तो हमने कहा कि ऑडिटिंग टर्म कहाँ से आया, ऑडिटिंग ड्राइव किया गया ऑडायर से, है ना। इसी तरह बैंक टर्म कहाँ से आया, बैंकों से आया। तो हमने देखा कि कोई भी चीज़ कहीं ना कहीं से लाई गई है, ड्राइव की गई है, है ना। वो जहाँ से ड्राइव की गई होती है वो हम आपको बताते हैं कि ये लैटिन से है, ये फ्रेंच से है, ये यहाँ से ड्राइव किया गया है। तो जब बात डेरिवेटिव की आती है तो डेरिवेटिव में क्या बोला गया, कोई भी चीज़ जो ड्राइव की जा रही है, कहीं से लाई जा रही है, वो क्या कहलाती है, डेरिवेटिव कहलाती है, राइट। तो ये जो टर्म्स था ये बेसिकली ओरिजिनेट कहाँ पे हुआ, मैथमेटिक्स में ओरिजिनेट किया गया था। और वहाँ पे क्या मतलब निकला गया, वहाँ पे इसको कैसे यूज़ किया जाता था, तो it refers to a variable that has been derived from another variable. तो वहाँ पे डेरिवेटिव को कैसे यूज़ किया गया कि जब किसी भी वेरिएबल से किसी दूसरे एक वेरिएबल से दूसरा वेरिएबल ड्राइव किया जा रहा हो, उससे निकाला जा रहा हो, तो उसको हम क्या रेफर करते थे कि ये डेरि ये डेरिवेटिव है, कि मतलब इस वेरिएबल से या इस पर्टिकुलर चीज़ से ये चीज़ निकल के सामने आई, तो उसको हम क्या कहते हैं कि ये डेरिवेटिव है। फॉर Example, अगर हम एकदम लेमैन लैंग्वेज में अगर Example की बात करें तो जैसे मिल्क है, तो मिल्क से हमने पनीर ड्राइव किया, मिल्क एक वेरिएबल हो गया, पनीर एक वेरिएबल हो गया, तो एक वेरिएबल से मैंने दूसरा वेरिएबल ड्राइव किया, तो मिल्क से मैंने पनीर ड्राइव किया तो क्या हो गया, ये डेरिवेटिव हो गया, पनीर क्या हो गया, डेरिवेटिव। इसी तरह मैंने बटर ड्राइव किया तो बटर क्या हो गया, डेरिवेटिव हो गया। तो मतलब क्या हो गया कि कोई भी चीज़ जो ड्राइव की जा रही होती है, तो एक चीज़ से दूसरी चीज़ को जब हम ड्राइव करते हैं, एक वेरिएबल से दूसरे वेरिएबल को, तो उसको डेरिवेटिव कहते थे। कहाँ पे, मैथमेटिक्स में। अब यही चीज़ आगे यूज़ की जाने लगी फिनांस में भी। तो अगर एक Example लेते हैं कि आखिर ये डेरिवेटिव का Example लेने की बात करते हैं, तो वो कैसे हो गया। जैसे हम जानते हैं कि अगर हमने किसी चीज़ का टेम्परेचर फ़ॉरेनहाइट में मेज़र किया है तो हम ईज़िली उसको सेल्सियस में ड्राइव कर सकते हैं, है ना। अब आपको अगर कोई भी टेम्परेचर फ़ॉरेनहाइट में गिवन है और आप उसको सेल्सियस में पता करना चाहते हैं, मेज़र करना चाहते हैं, तो आप आराम से उसको ड्राइव कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं आप, फ़ॉरेनहाइट उसका फॉर्मूला होता है बेसिकली, फ़ॉरेनहाइट में जो भी आपने मेज़र किया, जो टेम्परेचर आपका आया हुआ है, उसमें से थर्टी टू लेस कर देते हैं और जो हमारा रिजल्ट होता है उसको multiply by five divide by nine कर देते हैं, और फिर हमारा आउटकम जो आता है वो क्या क्या वो किस में आ जाता है, सेल्सियस में आ जाता है। तो हमने क्या किया, फ़ॉरेनहाइट से हमने सेल्सियस को ड्राइव कर लिया, तो वो क्या बन गया, डेरिवेटिव बन गया। तो डेरिवेटिव का सिंपल मतलब क्या निकला कि समथिंग that is derived, That is derivative. तो अब financial derivative क्या हो गया? तो financial derivative को कहा गया कि एक इंस्ट्रूमेंट है जो इंडीड किया गया कहाँ से? फाइनेंशियल मार्केट से। तो हम फाइनेंशियल मार्केट से जो भी चीज़ें ड्राइव करके लेके आए है ना, इंस्ट्रूमेंट के फॉर्म में, वो क्या कहला ले, वो क्या हो गई आपकी financial derivative हो गई। अब इसको और अच्छे से क्लियर करते हैं। तो जब हम और अच्छे से क्लियर करते हैं तो क्या क्या क्लियरिटी हमारे सामने आई कि ये एक financial derivative क्या होगा, एक इंस्ट्रूमेंट होना चाहिए। कैसा इंस्ट्रूमेंट? Financial instruments. अब देखिए, पहले हमने Indian money market, capital capital market, इन सब में बहुत सारी स्टडीज़ की हुई है और वहाँ पे हमने बहुत सारे instruments के बारे में डिस्कस किया है। जैसे इंडियन मनी मार्केट के instruments में हमने डिस्कस किया था कि बिल हो गया है, एफडी हो गई है ना, और आपका ट्रेजरी बिल्स हो गए, ये सब क्या थे, कमर्शियल पेपर्स हो गए, कमर्शियल बिल्स हो गए, ये सब क्या होते थे आपके financial instruments होते थे। Financial instruments कहाँ के? मनी मार्केट के होते थे। अब हम बात कर रहे हैं financial derivative की। ये financial derivative भी क्या है? एक financial इंस्ट्रूमेंट है। मतलब जो नेचर तो आपका उन सारे instruments के होते थे, वही नेचर क्या होगा, financial derivative का भी होने वाला है। तो ये एक क्या है, एक financial instruments है। अब इसमें जो इस ये जो financial instruments होगी, इसकी वैल्यू कौन सी होगी? तो which derives its value from the basics variables called basis. तो इन्होंने क्या कहा कि ये जो financial instruments होने वाले हैं, फाइनेंशियल डेरिवेटिव एक इंस्ट्रूमेंट है, financial instruments. अब इस financial instruments की वैल्यू क्या होगी? तो इसकी जो वैल्यू होगी वो इसके बेस की वैल्यू होगी। मतलब ये जहाँ से ड्राइव किया गया होगा, जो मेन वेरिएबल होगा, जहाँ से ये लाया गया है, उसकी जो वैल्यू होगी वही इस इंस्ट्रूमेंट की वैल्यू होगी, है ना। तो बेस की जो वैल्यू होगी, मतलब जहाँ से ये लाया गया होगा उस उसकी वैल्यू ही इस फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट की वैल्यू होगी, जिसको हमने बेसिस बोला है, बेसिक्स वेरिएबल की, जहाँ से लाया गया। तो बेसिस में भी अंडरलाइंग एसेट्स, इंडेक्स और रेफरेंस रेट कुछ भी हो सकता है। अब ये बेस कुछ भी हो सकता है, मतलब आप कहीं से भी इसको ड्राइव कर सकते हैं, कोई भी जो भी एसेट्स इसके अंदर, जैसे बॉन्ड हो सकता है, डिवेंचर हो सकता है, शेयर्स हो सकते हैं, गोल्ड हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। अंडरलाइंग अंडरलाइंग एसेट्स मतलब जो भी एसेट्स है जिससे ये लाया गया होगा, जिसके लिए ये ड्राइव किया गया होगा, वो सब कुछ क्या कहलाएंगे, बेस कहलाते हैं। वहाँ उसकी जो वैल्यू होगी वही इस इंस्ट्रूमेंट की वैल्यू होगी। एक नॉर्मल नॉर्मली समझिए, अगर कंफ्यूजन हो रही हो तो क्लैरिटी के लिए समझिए कि अगर मैंने कहा कि मिल्क मिल्क से मैंने पनीर ड्राइव किया, तो अब ये क्या कहता है कि पनीर ड्राइव्ड इंस्ट्रूमेंट हो गया। अब ये जो इंस्ट्रूमेंट है, ये पनीर ड्राइव्ड इंस्ट्रूमेंट है, इसकी वैल्यू क्या होगी? जो जहाँ से ड्राइव किया, जो बेसिक वेरिएबल है, जहाँ से ये ड्राइव किया गया, उसकी वैल्यू ही इस पनीर की वैल्यू होगी। तो अगर मिल्क की वैल्यू 200 है तो पनीर की वैल्यू भी क्या आ जाएगी, 200 आ जाएगी। तो यहाँ पे हमने क्या कह दिया कि ये जो पनीर ड्राइव्ड इंस्ट्रूमेंट है, इसकी वैल्यू इसके बेस से आएगी, जहाँ से ये लाया गया, अंडरलाइंग एसेट्स लाया कहाँ से गया, मिल्क से लाया गया, तो अंडरलाइंग एसेट्स क्या हो गया, मिल्क। तो जो इसी मिल्क को हम क्या बोलेंगे, मेन वेरिएबल, बेसिक वेरिएबल, या हम इसको बेस बोलेंगे, या हम इसको अंडरलाइंग एसेट्स बोलेंगे, क्योंकि ये कहाँ से ड्राइव किया गया, इस एसेट से ड्राइव किया गया। क्लियर है? तो जो इसकी वैल्यू होगी वही उस ड्राइव्ड इंस्ट्रूमेंट की वैल्यू होगी।
क्लियर है? तो यहाँ पे यही बात कहा जाता है कि जितने भी financial derivatives होंगे वो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट कहलाते हैं, और इन derivatives की जो वैल्यू की बात कहेंगे तो ये वैल्यू जहाँ से लाए गए हैं, जिस चीज़ से ड्राइव किए गए होंगे, उसी की वैल्यू इस इंस्ट्रूमेंट्स की वैल्यू बन जाती है। ठीक है, वो कुछ भी हो सकता है। एक Example के लिए लेते हैं कि अगर एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया गया गोल्ड पे, तो देखिए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, ये एक डेरिवेटिव है। ठीक है, आगे जब हम बहुत ज़्यादा पढ़ेंगे इस चीज़ को डिटेल में पढ़ेंगे तो वहाँ पे forward forward contract, future contract, इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली यहाँ पे समझिए कि एक कॉन्ट्रैक्ट था जो कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट था जो कि गोल्ड पे किया गया, तो ये एक डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट हो गया। तो ये क्या हो गया, एक डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट हो, जहाँ पे क्या हो गया एक्चुअल, कहाँ पे ये जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ किस पे हुआ, गोल्ड पे हुआ। तो जो बेस हो गया, जो एक्चुअल इंस्ट्रूमेंट हो गया, जो मेन वेरिएबल हो गया, जो अंडरलाइंग एसेट्स हुआ, वो क्या हो गया, गोल्ड। तो जो इसकी पूरी वैल्यू निकल के आएगी इस डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट की, वो किस पे निकल के आएगी, गोल्ड पे निकल के आएगी। That is all about value of financial derivatives, right. अब हम आगे देखते हैं कि इसकी Definition के लिए क्या कहा गया है। तो the securities contract regulation act 1956 ने डेरिवेटिव को कैसे डिफाइन किया, S C R A act ने डेरिवेटिव को कैसे डिफाइन किया। अभी तक हमने लिटरल मीनिंग देखी थी, है ना, डिक्शनरी मीनिंग के हिसाब से मैंने डेरिवेटिव की मीनिंग समझी थी, पर अब एस सी आर ए ने डेरिवेटिव को कैसे डिफाइन किया, तो उन्होंने कहा कि डेरिवेटिव क्या होता है, डेरिवेटिव इंक्लूड्स, डेरिवेटिव क्या होता है ये चीज़ तो नहीं उन्होंने एक्सप्लेन की, पर डेरिवेटिव में क्या क्या इंक्लूड है, किसको हम डेरिवेटिव बोलने वाले हैं, इन इन चीज़ों को मिला के हम डेरिवेटिव बोल देंगे। तो इन्होंने डेरिवेटिव इंक्लूड्स दिया, उसमें इन्होंने क्या कहा, डेरिवेटिव में क्या क्या आता है। पहली चीज़ वो सिक्योरिटीज़ जो ड्राइव की जा रही होंगी किसी भी डेप्ट इंस्ट्रूमेंट से, है ना, डिवेंचर्स हो गया, बॉन्ड्स हो गया, कोई भी डेप्ट इंस्ट्रूमेंट हो गई, या कोई शेयर हो गया, या कोई लोन हो गया, है ना, इन सब की सिक्योरिटीज़, इन सबसे, चाहे वो डेप्ट इंस्ट्रूमेंट है, चाहे कोई शेयर है, चाहे लोन है, अगर कोई उससे सिक्योरिटी ड्राइव की गई है तो वो सिक्योरिटी डेरिवेटिव में आएगी, है ना। अब इन्होंने क्या आगे समझाया कि अगर कोई लोन है तो लोन होने का क्या मतलब हो गया, लोन चाहे सिक्योर्ड है चाहे अनसिक्योर्ड है, उससे मतलब नहीं है। देखिए सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड की जब आप बात करते हैं तो जैसे मैंने पाँच लाख का लोन लिया, अब पाँच लाख का लोन बैंक से मैंने लिया, अब उस पाँच लाख के लोन के लिए मैंने छः लाख की एफडी रख दी, तो ये पाँच लाख पूरे बैंक के लिए क्या हो गया, सिक्योर्ड हो गया, क्योंकि अगर पाँच लाख का लोन नहीं भी रिपे किया तो छः लाख की एफडी मेरे पास है, तोड़ के पैसा मैं ले लूँगी, तो वो सिक्योर्ड लोन कहा जाएगा। वहीं मैंने पाँच लाख का लोन लिया और एफडी नहीं रखी, तो वो कैसा लोन हो गया, अनसिक्योर्ड, सिक्योरिटी नहीं है, अगर डूबा तो सारा पैसा डूब जाएगा। तो इन्होंने कहा कि लोन चाहे सिक्योर्ड है चाहे अनसिक्योर्ड है, उससे मतलब नहीं है। कोई भी रिस्क इंस्ट्रूमेंट, कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट, कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें रिस्क इन्वॉल्व है, उससे, उससे अगर हमने कोई चीज़ ड्राइव की होगी तो वो भी डेरिवेटिव में आ जाएगा। कोई भी कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें डिफरेंसेस की बात होती है, है ना, जिसमें रिस्क की बात होगी, जिसमें अनसर्टेनिटी की बात होगी, उससे अगर कोई सिक्योरिटी बन के आ रही है तो वो भी डेरिवेटिव में इंक्लूड हो जाएगी। या कोई और भी सिक्योरिटी का फॉर्म होगा तो उसको हम क्या कहेंगे, डेरिवेटिव कहेंगे। तो मोटा मोटे कोई भी सिक्योरिटी जो कि ड्राइव हो रही हो किसी भी डेप्ट इंस्ट्रूमेंट से, किसी भी शेयर से, किसी भी लोन से, चाहे वो सिक्योर्ड है या अनसिक्योर्ड है, कोई भी रिस्क इंस्ट्रूमेंट हो, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट हो जहाँ पर डिफरेंस अमाउंट इन्वॉल्व हो, या कोई भी और फॉर्म सिक्योरिटी के हों, वो सब क्या कहलाएंगे या वो सब किस में इन्वॉल्व हो जाएंगे, डेरिवेटिव में। दूसरी बात उन्होंने क्या कही, a contract which derives its value from the prices or index, index of prices of underlying securities. उन्होंने कहा कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वो भी डेरिवेटिव में इंक्लूड होगा। पर किस तरह का कॉन्ट्रैक्ट की बात इन्होंने कही, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जिसमें जो वैल्यू ड्राइव होगी वो कैसे ड्राइव होगी, उनके प्राइसेस से होगी, या जो भी उसके अंदर सिक्योरिटीज़ इन्वॉल्व है उनकी जो इंडेक्स प्राइस होगी उससे होगी। देखिए हमने जब बात की डेरिवेटिव की और हमने जब बात की वैल्यू की, तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जैसे इंटरेस्ट रेट है ना, इंटरेस्ट रेट आज अट्ठारह परसेंट का है, कल बारह परसेंट का हो सकता है, कल परसों दस परसेंट का भी हो सकता है। तो ये जो इंटरेस्ट रेट है ना, अगर इस इंटरेस्ट रेट के लिए भी मैंने कोई सिक्योरिटी ड्राइव कर ली, कोई चीज़ ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट बना लिया या कोई एग्रीमेंट कर लिया, तो वो भी डेरिवेटिव इन्वॉल्व, डेरिवेटिव कहलाएगा। मतलब डेरिवेटिव का मतलब हो गया कोई भी चीज़ जो आप ड्राइव कर रहे हो कहीं से भी, कहीं भी। अब अगर मैं आपको स-, अ, क्रक्स में समझाना चाहूँ तो डेरिवेटिव बेसिकली वहाँ इस्तेमाल किया जाता है जहाँ पे रिस्क इन्वॉल्व होता है। रिस्क और अनसर्टेनिटी, जब भी कोई चीज़ अनसर्टेन होगी, जहाँ पे आपके पास सर्टेनिटी नहीं है कि यही होने वाला है, आपके पास अनसर्टेनिटी है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। और जब भी कभी भी अनसर्टेनिटी बिजनेस में होती है तो रिस्क अपने आप आ जाता है, क्योंकि आप सिक्योर नहीं है, आपके पास सर्टेनिटी नहीं है, आप फिक्स, जब सर्टेन हो जाता है तो आप आगे प्लानिंग कर सकते हो, पर कोई चीज़ अनसर्टेन होती है तो प्लान कैसे करोगे। तो जब भी अनसर्टेनिटी होती है तो रिस्क बहुत ज़्यादा होता है, और जहाँ भी अनसर्टेनिटी होगी, रिस्क होगी, उसको ख़त्म करने के लिए कौन आता है, डेरिवेटिव आता है। तो बेसिकली डेरिवेटिव बिजनेस में उस जगह पे इस्तेमाल होता है, उन बिजनेसेस में इस्तेमाल होता है जहाँ पे बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी होती है और बहुत ज़्यादा रिस्क इन्वॉल्व होता है। इन दोनों को ख़त्म करने के लिए, मिटिगेट करने के लिए, रिड्यूस करने के लिए जो चीज़ ड्राइव की गई वो क्या कहलाती है, financial derivative. अब उस वो कॉन्ट्रैक्ट के फॉर्म में हो सकती है, वो किसी सिक्योरिटी के फॉर्म में हो सकती है, ये अलग मैटर हो गया है ना। वो कॉन एस सी आर ए ने कहा वो सिक्योरिटी भी हो सकती है, वो कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकती है, जो भी उसके अंदर अंडरलाइंग एसेट्स, प्राइस या इंडेक्स फॉर्म में जो भी इन्वॉल्व हो रेट वोट, उसकी वैल्यू पे उसको हम ला देंगे, लेकिन वो सब क्या कहलाएगी, वो डेरिवेटिव कहलाएगी। तो ये जो भी हमारी रिस्क और अनसर्टेनिटीज़ को ख़त्म कर रहे होंगे, जिनके बेसिस पे, जिन भी एग्रीमेंट के बेसिस पे, जिन भी कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे हम अपने रिस्क को, अपनी अनसर्टेनिटी, अनसर्टेनिटीज़ को ख़त्म कर सकते हैं, वो सब क्या कहलाएंगे, वो सब के सब डेरिवेटिव कहलाएंगे। ठीक है, अब एक Example के लिए हम देखते हैं, एक Example लेते हैं, उससे और क्लैरिटी आएगी कि financial derivative कैसे आया, कौन कौन से हो सकते हैं, इसमें क्या क्या इन्वॉल्व हो सकता है, एक अलग मैटर है। एक्चुअली financial derivative कैसे आया, तो मैंने कहा कि रिस्क और अनसर्टेनिटीज को ख़त्म करने के लिए आया, ये एक ड्राइव्ड इंस्ट्रूमेंट है, किसी भी चीज़ से ड्राइव किया जा रहा है, राइट। अब हम एक Example लेते हैं। Example के लिए हमने क्या लिया, एक फार्मर को लिया, ठीक है, कंसिडर अ फार्मर, ठीक है। अब वो जब कॉर्न को क्रॉप करता है, उसकी क्रॉपिंग कर रहा है, और जब तीन महीने बाद उसकी हार्वेस्टिंग होगी, मतलब मैंने उसकी फसल लगाई और तीन महीने बाद मैं उसे उसकी कटाई करूँगी, हार्वेस्टिंग करूँगी, तो जब हार्वेस्टिंग करेंगे तो उसके बाद ही तो वो सेल होगा। अब फार्मर के लिए इनकम क्या होगी, जब उसकी फसल मार्केट में सेल हो जाए, जो पैसा आएगा वही उसके लिए बिजनेस हो गई, वही उसकी इनकम हो गई, है ना। अब प्रॉब्लम कहाँ पे है, कॉर्न आज लगाया जाएगा, इन्वेस्टमेंट आज हो जा रही है फार्मर के लिए, तीन महीने बाद वो फसल तैयार होगी और फिर मार्केट में सेल होगी। पर तीन महीने बाद जब वो कटाई करेगा, जब मार्केट में उसको सेल करने जाएगा, तब मार्केट कैसा है उसको नहीं पता, है ना। उसके पास क्या क्या अनसर्टेनिटी है, क्या क्या प्रॉब्लम है। He is unsure about the price he will receive at that time. वो अनश्योर किस चीज़ को लेके है कि तीन महीने बाद जब हार्वेस्टिंग होगी और वो मार्केट में उसको सेल करेगा तो उसको क्या प्राइस मिलेगा, वो अनश्योर है, अनसर्टेन है वो price. Will he get a buyer, उसके पास और अनसर्टेनिटीज़ क्या है, क्या उस टाइम उसको बायर मिलेंगे। When he is in the market to sell corn, जब वो उस टाइम मार्केट में सेल करने पहुंचेगा तो क्या उसके पास बायर अवेलेबल होंगे, और अगर अवेलेबल होंगे तो वो क्या प्राइस देंगे मार्केट में, तीन महीने बाद क्या सिचुएशन होगी, ये सब क्या है, अनसर्टेन है। तो फार्मर को क्या करना चाहिए, चुपचाप आज कॉर्न लगा दिया और बैठ जाए, तीन महीने बाद जो होगा देखा जाएगा। अब कैसे ऐसे कर सकते हैं, आप करोड़ों की खेती कर रहे हो, है ना, कई एकड़ में आपकी फसल लगी पड़ी है, आप ऐसे ही छोड़ दोगे कि तीन महीने बाद जो होगा देखा जाएगा? नहीं, आप एक बिजनेसमैन हो, आप फार्मर हो, आप कई एकड़ में अपना बिजनेस डाल रखे हो, कई एकड़ में आप फसल लगा रहे हो, तो उस केस में आप इस चीज़ को एक अच्छा बिजनेस देख सकते हो। बहुत सारी चीज़ों की ऐसी फार्मिंग होती है और बहुत अच्छा खासा बिजनेस चल रहा होता है। तो आप कई एकड़ में अगर अपने फसल लगा रखे तो आप ऐसे बैठ नहीं सकते कि तीन महीने बाद जो भी मिलेगा, बायर मिला तो ठीक है, जितने भी प्राइस में मिले तो ठीक है, हम दे देंगे, वैसे ही कर देंगे। नहीं, ये अनसर्टेनिटीज़ को आपको कम करना है क्योंकि आप बिजनेस कर रहे हो। तो अब आप क्या कर सकते हो, अब आप एक डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो। आप एक कॉन्ट्रैक्ट करोगे, अब जो कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, कॉन्ट्रैक्ट किसके लिए कर रहे हो, इस फसल के लिए कर रहे हो, इस कॉर्न की क्रॉपिंग के लिए कर रहे हो, है ना। तो अंडरलाइंग एसेट्स क्या हो गई, ये आपका क्रॉप, ये जो आपकी कॉर्न है, इसकी कॉर्न की फसल है ना, इस कॉर्न की फसल ही आपकी अंडरलाइंग एसेट्स हो गई। इसके लिए आपने क्या किया, एक कॉन्ट्रैक्ट किया। तो a derivative contract would enable him to enter into a firm contract today to sell a fixed quantity of corn of an agreed upon quality at a mutual agreed price at the time specified, in this case three months. तो अनसर्टेनिटी रिमूव्ड। अब समझिएगा इस चीज़ को कि मैंने यहाँ पे क्या कहा।
प्रॉब्लम हमारे सामने क्या थी? प्राइस अनसर्टेन था, मार्केट में बायर मिलेगा कि नहीं अनसर्टेन था, हम कमा पाएंगे कि नहीं अनसर्टेन था, इसी को ख़त्म करना था। और डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट ने क्या कहा, मैंने आपको क्या क्रक्स में समझाया था कि डेरिवेटिव तो ड्राइव किया गया इंस्ट्रूमेंट है, और ये हम ड्राइव कर क्यों रहे हैं, जिससे हम अनसर्टेनिटी और रिस्क को ख़त्म कर सकें। तो बेसिकली हमको यही काम करना है, इस अनसर्टेनिटी को ख़त्म करना है। और आपको एस सी आर ए ने क्या कहा कि कोई भी कॉन्ट्रैक्ट, कोई भी सिक्योरिटी जो कि कहीं से ड्राइव की जा रही हो, जिसकी प्राइसेस कुछ हों, वो सब क्या कहलाएंगे, डेरिवेटिव कहलाएंगी। तो चलिए हम यहाँ पे देखते हैं। अब यहाँ पे क्या हुआ, फार्मर ने कॉन्ट्रैक्ट किया, फार्मर ने कॉन्ट्रैक्ट क्या किया, आज कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, तीन महीने बाद उसकी फसल सेल होगी मार्केट में, तीन महीने बाद वो हार्वेस्टिंग करेगा, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट कब करने वाला है वो, आज। किससे कॉन्ट्रैक्ट करने वाला है भाई, जिसको कॉर्न खरीदनी है, ऐसी फर्म, ऐसी कंपनी जो कॉर्न का बिजनेस करती हो, है ना। आप मार्केट में देख रहे हो कॉर्न का बहुत अच्छा खासा बिजनेस चलता है। तो ऐसी कंपनीज जिनको कॉर्न चाहिए, जो चिप्स कॉर्न के बना रहे होंगे, या कॉर्न का वो, अ, कॉर्न का अलग-अलग कॉर्न की फ्लोर है या कॉर्न का स्टार्च है, वो अलग-अलग जगह पे उसको यूज़ किया जा रहा है। तो ऐसी फर्म, ऐसी कंपनी जिनको ये चाहिए, कॉर्न चाहिए, तो मैंने क्या किया, मैं एक फार्मर थी कॉर्न की, और तीन महीने बाद मेरी हार्वेस्टिंग होनी, तो मैंने आज ही बिजनेस की, आज ही एक कॉन्ट्रैक्ट किया, किससे, उस कॉर्न की कंपनी से, और उनसे क्या कहा कि मैं तीन महीने बाद आपको इतना कॉर्न अवेलेबल कराने वाली हूँ, मेरी फसल है, मुझे पता है कितना कॉर्न तैयार होगा, इतना एकड़ में मैंने अगर फसल लगाई है तो इस फसल से मेरे कितने कॉर्न तैयार होके आएंगे ये मुझे पता होगा। तो मैंने ऑन एन एवरेज अपना देखा, समझा, उस हिसाब से मैंने क्या कह दिया कि मैं आपको इतनी क्वांटिटी, दो कुंटल, पाँच कुंटल, दस कुंटल, पंद्रह कुंटल, जो भी होगा, मैं इतनी क्वांटिटी आपको तीन महीने के बाद दूंगी, मैं आज आपसे कॉन्ट्रैक्ट कर रही हूँ। अब आप और हम जब कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो आज हमने क्या कहा कि फ़िक्स क्वांटिटी हमारी फ़िक्स हो गई कि इतनी क्वांटिटी मैं आपको दूंगी। साथ ही क्या फ़िक्स करेंगे हम कि ये क्वांटिटी जो आपको चाहिए मैं दूंगी वो किस प्राइस पे देंगे, है ना। तो हमारे बीच में आज ही तीन महीने बाद के हिसाब से, उस फसल के हिसाब से, उसकी क्वालिटी के हिसाब से आज ही प्राइस फिक्स हो गई कि हम आपको तीन महीने बाद जब ये क्वांटिटी डिलीवर करेंगे तो कितनी प्राइस पे देंगे, वो प्राइस आज हमने फिक्स कर ली, ठीक है। अब उसके बाद क्या हो गया, ये क्वांटिटी, ये क्वालिटी और ये प्राइस, और तीन महीने बाद टाइम भी फिक्स कर लिया, कब देंगे, तीन महीने के बाद देंगे। हमने आज ये कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। अब ये बताइए कि जो फार्मर की अनसर्टेनिटी थी वो ख़त्म हो गई, बायर मिलेगा कि नहीं, बायर तय हो गया हमारा, यही हमारे बायर है, प्राइस क्या देंगे पता नहीं, तो प्राइस भी हमारी फिक्स हो गई, तीन महीने बाद मुझे इतना पैसा मिलने वाला है, प्राइस भी फिक्स हो गई। ये किसके बेसिस पे हुआ, एक कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे। तो ये कॉन्ट्रैक्ट ही क्या कहलाएगा, डेरिवेटिव कहलाएगा। ये एक इंस्ट्रूमेंट बन गया, financial instruments है ना, क्योंकि इसमें फाइनेंस में डीलिंग हो गई, यहाँ पे सब फाइनेंशियल चीज़ें हैं। और कैसा इंस्ट्रूमेंट हो गया, ये फाइनेंशियल डेरिवेटिव हो गया, है ना। क्यों? क्योंकि इसमें रिस्क जो था वो उसको ख़त्म कर दिया गया, कल को जो रिस्क होने वाला था वो सब खत्म है। अब ये अलग बात है, ये तो आपके साथ है कि भाई तीन महीने बाद आपको बायर नहीं मिलते, वो मिल गए आपको, प्राइसेस कम ज़्यादा क्या होने वाले थे आपको नहीं पता, आपकी प्राइसेस फिक्स हो गई।
आपका काम खत्म। अब ये अलग बात है कि इस कॉन्ट्रैक्ट में भी अलग-अलग तरीके के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, फ्यूचर, फॉरवर्ड, अलग-अलग तरीके के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट का नेचर भी अलग होता है जो हम आगे चल के पढ़ेंगे। पर अगर, अ, नॉर्मली financial derivative को समझना तो हम यही है फाइनेंशियल डेरिवेटिव कि हमने आज ही रिस्क अनसर्टेनिटी को ख़त्म कर लिया। अब वैल्यू क्या होगी इस कॉन्ट्रैक्ट की, इसकी, अ, इस डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट की वैल्यू कितनी होगी? बट ऑब्वियस सी बात है, ये कॉर्न की जो वैल्यू हमने फिक्स की होगी, अंडरलाइंग एसेट्स क्या हो गया, ये कॉर्न हो गया, इसकी जो वैल्यू हमने फिक्स की होगी वही इस डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट, इस कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू होगी। तो यही हो गया आपका फाइनेंशियल डेरिवेटिव। आई होप आपको फाइनेंशियल डेरिवेटिव का सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी विथ मीनिंग, है ना। अगर हम एक, एक और Example लेना चाहें तो देखिए, एक आईटी कंपनी मान लीजिए है और उसको पेमेंट रिसीव होने वाली है डॉलर में एक महीने बाद, ठीक है। अब उसके सामने क्या-क्या प्रॉब्लम है, रिस्क और अनसर्टेनिटी सोचिए। एक महीने बाद जब उसको डॉलर में पेमेंट रिसीव होगा तो वो क्या इंश्योर है कि एक महीने बाद जो रुपीस की वैल्यू है वो क्या होगी, कम हो जाएगी या ज़्यादा हो जाएगी, क्योंकि आपको पता है कि rupees and dollar prices fluctuate हो रही हैं। फॉरेन एक्सचेंज में अगर आप देखिए तो हमेशा प्राइसेस फ्लैक्चुएट हो रही होती हैं। अब एक महीने बाद मुझे जब पैसा रिसीव होगा तो कितना रिसीव होगा हमें नहीं पता, क्योंकि एक महीने बाद क्या प्राइस रहेगा, या तो हर दिन प्राइस बदल रही है, एक महीने बाद क्या प्राइस रहेगी हमें पता ही नहीं है। तो वो क्या हो गई, आईटी कंपनी के लिए ये प्रॉब्लम है, रिस्क इन्वॉल्व हो गया। अब ये क्या करेंगे, इन्होंने क्या किया, derivative can enable this company to sell the receivable in US dollar today to lock into the prevailing US dollar INR rate for 1 month. अब डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट इनको कैसे हेल्प करेगा, इनका आज ही डेरिवेटिव में ये आज ही कर लेंगे, आज ही फिक्स कर लेंगे कि एक महीने बाद जो आप मुझे पेमेंट देने वाले हैं वो इतने रुपए के हिसाब से दे देंगे, पर रुपीज़ जो डॉलर का रेट यहाँ पे फिक्स किया जाएगा, पर डॉलर जो रुपीज़ का रेट होगा वो आज ही फिक्स कर लेंगे ये लोग कि एक महीने बाद आप एक डॉलर इक्वल टू सत्तर रुपये रहेंगे, चाहे वो बहत्तर हो, चाहे वो सिक्सटी नाइन हो, मतलब सेवेंटी टू हो, सिक्सटी नाइन हो, कोई भी रेट हो, उससे मतलब नहीं है। इन्होंने आज ही फिक्स कर लिया कि सेवेंटी पे हम डील करेंगे, एक महीने बाद जब पेमेंट रिसीव होगी तो one dollar equal to seventy rupees के हिसाब से होगी, ये आज ही उन्होंने फिक्स कर लिया। तो अनसर्टेनिटीज़ को और रिस्क को इन्होंने क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। अब यही क्या कहलाया, डेरिवेटिव कहलाया, है ना। तो दैट इज डेरिवेटिव। तो once again the company has mitigate uncertainty, that is all about financial derivative. तो डेरिवेटिव एक ड्राइव टर्म्स है जो हम किसी न किसी वेरिएबल से ड्राइव कर रहे होंगे। आपने देखा यहाँ पे हमने बिजनेस में डॉलर जो हमें पेमेंट करना था या रिसीव करना था उससे हमने ड्राइव किया, एक कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि आज ही चलो रेट रिसीव कर, अ, फिक्स कर लेते हैं, तो ये डिराइव्ड हो गया, ये डेरिवेटिव बन गया। अब आज जो रेट फिक्स करके हमने रख दिया किसी पेपर में वो डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट बन गया। तो फाइनेंशियल डेरिवेटिव फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होता है जहाँ पे हम, अ, क्या करते हैं, एक मेन वेरिएबल से ड्राइव कर रहे होते हैं। जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, जो भी अंडरलाइंग एसेट्स होता है, वो चाहे बॉन्ड में हो, प्राइस में हो, शेयर हो, कुछ भी हो, इंडेक्स हो, रेट हो, कोई भी हो, उसी की वैल्यू से हम इस डेरिवेटिव की वैल्यू को फिक्स कर देते हैं। That's all about financial derivative. और बेसिकली ये सिर्फ रिस्क और अनसर्टेनिटीज को कम करने के लिए, ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
इवन कमोडिटीज़, करेंसी सब डेरिवेटिव के फॉर्म में आती हैं। सो, अगर हम बात कर ले अभी कि इन financial derivatives में अंडरलाइंग एसेट्स जो जनरली आते हैं वो कौन-कौन से, जिनके लिए अंडरलाइंग एसेट्स मतलब इसी वेरिएबल से ये ड्राइव किया गया इंस्ट्रूमेंट बनेगा, तो ये अंडरलाइंग एसेट्स कौन-कौन से हो सकते हैं? तो most common underlying assets are stock, bonds, commodities, currencies, interest rate, ये सारे के सारे या एनी अदर थिंग्स, कुछ और भी हो सकता है। ये सारे जो हैं मोस्ट कॉमन अंडरलाइंग एसेट्स हैं जिनके लिए डेरिवेटिव का टर्म्स आया है, जिनके लिए डेरिवेटिव यूज़ किया जाता है। स्टॉक की प्राइसेस होती हैं, बॉन्ड्स वगैरह की वैल्यूज़ का होता है, कमोडिटीज़ में हम डील, जैसे गोल्ड वगैरह में हम डील करें तो कमोडिटीज़ हो गई, इनमें डील कर रहे हैं तो हम डेरिवेटिव का यूज़ कर लेते हैं। करेंसीज, करेंसीज जैसे अभी आपने देखा कि डॉलर और रुपीज़ में बिजनेस करना था तो उसके रेट फ्लैक्चुएट करते हैं, तो हम करेंसीज में फिक्स कर ले रहे हैं तो वो भी डेरिवेटिव हो गया। इंटरेस्ट रेट, कल को इंटरेस्ट बढ़ सकता है, घट सकता है, तो आज ही उसकी प्राइसेस हम फिक्स कर लेते हैं कि इस इंटरेस्ट रेट पे काम होगा, तो वो भी डेरिवेटिव हो गया। तो ये सारे के सारे क्या है, कॉमन अंडरलाइंग एसेट्स हैं जिसके लिए हम डेरिवेटिव टर्म्स यूज़ करते हैं। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best. Thank you so much.